वेल्कुम तो माइ चैनल तोड़ी विल दू अवर चैप्र फॉर्स एक्साइज तो लेट्स एक्साइज ठीक है तो सुबसे बहले हमारे पास फॉर्स्ट कोश्टन है यूजिग एप्रोप्रियेट प्रॉपर्टी इस फाइं ठीक है तो फॉर्स्ट पॉइंट वाइस है यह तो हम इसका फॉर्स पार्ट करते हैं माइनस टू बाइ ठीक है इसको उठाकर हमने इधर डाल दिया यह दे यह डाला हुआ और इसको हमने लास्ट में शिफ्ट कर लिया ठीक है तो बाई यूजिंग कॉमिटेटिव प्रॉपर्टी आपने प्रॉपर्टी लिखना जरूरी है क्योंकि इसके एक्जाम में मार्क्स मिलते हैं ठीक है तो अगर आप लिखोगे तो इस बैटर ठीक है तो फिर इसके बाद हमने क्या किया हमने इन दोनों को कॉम्मन निकाल लिए देखो कॉम्मन है ना तो हमने निकाला कॉम्मन माइनस 3 बाइ 5 ओकी तो बैकिट में आया 2 बाइ 3 मल्टिप्लाइ बाइ मल्टिप्लाइ नी सॉरी प्लस 1 बाइ 6 ठीक है अब यहां पर प्लस 5 बाइ 2 भी लिख सकते हैं as your wish जब लिखना ज़रूरी होता है ठीक है तो अब इनको अंदर प्लस कर देते हैं माइनस 3 बाइ 5 और इन दोनों को अंदर हमने प्लस कर दिया है LCM हमने 6 ले लिया ठीक है इसको हुआ हमारा 4 प्लस 1 ठीक है प्लस 5 बाइ 2 तब इसको थोड़ा आगे सॉल करते हैं ठीक है तो यह हुआ हमारा माइनस 3 बाइ 5 ठीक है ब्रैकेट में यह हो गया 5 बाइ 6 प्लस 5 बाइ 2 तो इनको मल्टिप्लाइ कर देते हैं ब्रैकेट ठाके माइनस 3 बाइ 5 बाइ 5 बाइ 6 5 तू 5 कैंसल हो गया ठीक है तो हाया हमारा माइनस 3 बाइ 6 प्लस 5 बाइ 2 ठीक है तो अब हम प्लस है यह प्लस के प्लस 5 बाइ 2 अब इसका लस्म ले ले लेटे हैं हम 6 हमारा यह जो है न यह भी कट हो जाएगा 1 बाइ 2 कैंस 1 बाइ 2 तो हम लस्म 2 ही लेंगे तो 2-1 as it is आ गया प्लस 5 तो यह हुआ प्लस माइनस माइनस 4 बाइ 2 वेकट होके आ गया हमारा answer 2 यह 2 हमारे first path का answer है second path हम अपनी अगली वीडियो में करेंगे आप चाहे तो इसका मैं आपको एक review दे रहती हूँ सबसे पहले हमने इसको arrange किया है by commutative property फिर हमने इसको मतलब common निकालके distribute किया है by the distributive property distributive property ओके फिर उसके बाद हमने इसको solve कर दिया है जैसे कि इसके बाद common लेके अंदर को हमने plus कर दिया फिर इन दोनों को multiply करके plus 5 by 2 कर दिया तो last mean को plus किया और हमारा lcum पगेरे लेके answer हमारा आया है 2 ठीक है 2 is our answer ओके any doubt any query please write in our comment section और do subscribe our channel bye bye for now